हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है अर्पिता शर्मा और हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट हनी ड्यू की एक पोम जिसका नाम है ज्योग्राफी लेसन। अब बच्चों आप लोग सोच रहे होंगे ज्योग्राफी लेसन कहीं हम कोई भूगोल का पार्ट तो नहीं पढ़ने वाले? तो नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस पोम में बच्चों जुल्फिकर घोष एक एरोप्लेन में बैठे हैं और वहां से बैठकर वो बताते हैं कि उन्हें जो सिटी है, जो शहर है या जो पृथ्वी है वो आखिर कैसी दिख रही है। इतनी ऊंचाई पर जाकर बच्चों उन्हें सिटी में, शहर में या उस पृथ्वी पे बहुत सारी चीजें अच्छे से समझ में आ रही है, लेकिन फिर भी एक ऐसी कोई चीज है जो उन्हें इतनी ऊंचाई से बिल्कुल भी समझ में नहीं आ पा रही है। तो आइए देखते हैं कि आखिर वो क्या चीज है। सबसे पहले देखेंगे जुल्फिकर घोष के बारे में। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। Zulfikar Ghosh was a Pakistani American novelist, poet and essayist. जो जुल्फिकर घोष थे बच्चों वो पाकिस्तान और अमेरिका दोनों में रह चुके हैं, तो वो इसीलिए पाकिस्तान और अमेरिकन दोनों में रहे, इसीलिए उनको पाकिस्तानी अमेरिकन नोवेलिस्ट, पोएट और एसेइस्ट बोला है। यानी कि वो नोवेल्स भी लिखते थे, वो पोएम्स भी लिखते थे और एसेज भी लिखते थे। His works are primarily magical realism, blending fantasy and harsh realism. उनका जो काम था बच्चों, यानी कि उनकी जो भी लिखावट थी या जो भी कुछ वो लिखते थे उसके अंदर एक मिलावट थी किसकी? मैजिकल रियलिज्म की। यानी कि जो सत्य है बच्चों, जो रियलिटी है वो उसको बहुत ही मैजिकल रूप में दिखाते थे, बहुत ही जादुई रूप में दिखाते थे और उसमें थोड़ी सी मिलावट होती थी किसकी? फैंटेसी की, यानी कि कल्पना की, एंड हार्श रियलिज्म। और मैजिकल रियलिज्म और फैंटेसी यानी कल्पना के साथ वो और किसकी मिलावट करते थे और किस चीज को जोड़ते थे, वो था हार्श रियलिज्म, यानी कि जो कठोर सत्य है उसको भी वो उसके अपनी लिखावटों के अंदर दर्शाते थे। तो आइए अब देखते हैं आखिर हम इस पोम में पढ़ने क्या वाले हैं। In his poem Geography Lesson, Zulfikar Ghosh talks about how the earth looks from various heights. इस पोम में बच्चों जिसका नाम ज्योग्राफी लेसन है उसमें जो जुल्फिकर घोष हमें बताते हैं कि आखिर अलग-अलग हाइट से, अलग-अलग ऊंचाई से हमारी पृथ्वी दिखती कैसे है। When one is an airplane और अ जेट, जब कोई व्यक्ति किसी एयरप्लेन में या जेट में, आधुनिक विमान जिसे हम कहते हैं, उसमें होता है तो आखिर जो पृथ्वी है वो कैसी दिखाई देती है जब आप अलग-अलग ऊंचाई से उस पृथ्वी को देखते हैं। देखिए, can you imagine what your city would look like if you saw it from 10,000 feet above the ground? क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि जब आप 10,000 फीट ऊपर जाएंगे वहां से जो आपकी सिटी है वो आपको कैसी दिखेगी? हार्डवर्ड देखेंगे इमेजिन, इमेजिन यानी कल्पना करना।
Neatly planned and perfect in proportion, like a geometric design, it would strike you as something very different from what it actually is while you are in thick of it. जब आप जमीन पे होते हैं बच्चों, तो जो अनुपात में, जिस अनुपात में, ज्योग्राफिक अनुपात में इस सिटी को बनाया जाता है, किसी भी शहर को बनाया जाता है, तो आप उतने अच्छे से उस चीज़ को नहीं समझ पाते हैं। जैसे मान लीजिए आप किसी गली में चल रहे हैं, वो गली कितनी दूर तक जा रही है, उसके आसपास आखिर कितने घर हैं, घरों के छत के ऊपर क्या बना हुआ है, ये सब आपको नीचे से नहीं दिख सकता। ये सब आपको कब दिख पाएगा? जब आप थोड़ी ऊंचाई पर जाएंगे। तो इसी प्रकार से जो सिटी हमारी है या जो हमारी पृथ्वी है वो आखिर किस तरीके से बनी हुई है, उसको हमने किस तरीके से डेवलप किया है, ये सब हम कब जान पाते हैं? जब हम थोड़ी ऊंचाई पर जाते हैं या हम कभी एरोप्लेन में बैठते हैं। आगे देखिए, Here is a poet's description of just such a view of the city. यहाँ पे बस एक पोएट हैं जिन्होंने एक वर्णन दिया है, जब वो एक एरोप्लेन में बैठे तो उनको जो उनकी सिटी है, जो उनका शहर है, वो आखिर कैसा दिखा। अब बच्चों, जैसे मान लीजिए आप एरोप्लेन में बैठे, पोएट बैठे या मैं बैठी, हम सबके व्यूज अलग-अलग हो सकते हैं। हो सकता है कि मुझे कोई और चीज़ अच्छी लगे, आपको कोई और चीज़ अच्छी लगे या किसी को कोई और चीज़ अच्छी लगे। तो इसी तरीके से सबके जो व्यूज होते हैं, सबके जो विचार होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। और यहाँ पर इस पोम में हम हमारे जो पोएट हैं जुल्फिकर, उनके विचारों को देखने वाले हैं कि आखिर उन्होंने कैसा वर्णन किया है। And some questions that come to his mind. पहले तो वो डिस्क्रिप्शन देते हैं, वर्णन करते हैं कि जो सिटी है आखिर वो इतनी ऊंचाई से दिख कैसी रही है। और दूसरा some questions that come to his mind, और कुछ सवाल हैं बच्चों जो इतनी ऊंचाई पर जाके उनके दिमाग में आते हैं, वो भी वो पूछ रहे हैं, हमें बता रहे हैं। आपने ज़रूर देखा होगा अगर आप किसी एरोप्लेन में बैठे हैं या आप किसी ऊंचाई पे, किसी पहाड़ पे भी जाते हैं तो बिल्कुल ऐसा ही व्यू आता है, अ, इतनी ऊंचाई से। हार्डवर्ड देखेंगे, डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन यानी वर्णन। When the jet sprang into the sky, it was clear why the city had developed the way it had. Seeing it scaled 6 inches to the mile, there seemed an inevitability about what on ground had looked haphazard, unplanned and without style when the jet sprang into the sky. अब यहाँ पे पोएट कह रहे हैं कि जब जो जेट है, जो, अ, विमान है, वो उड़ा, स्प्रैंग यानी वैसे तो होता है बच्चों छलांग मारना, तो जब उस विमान ने एकदम स्काई में, आसमान में छलांग मारी, it was clear why the city had developed the way it had.
तो ये एकदम साफ हो गया कि जो सिटी है, जो शहर है बच्चों, वो क्यों इस तरीके से उसकी बनावट बनाई गई है। हम नीचे से देखते हैं, हम सड़क पे होते हैं तो हमें पता नहीं होता कि अरे इधर से ये गली क्यों निकाली है, उधर से वो सड़क क्यों निकाली है। लेकिन हम जब थोड़े ऊंचाई पे पहुँच जाते हैं तो जो हम हमें क्लियर हो जाता है, या फिर तो जो हमारे जो पोएट हैं उनको ये चीज़ क्लियर हो गई है। Seeing it scaled six inches to the mile, जब वो माइल से सिक्स सिक्स इंच की दूरी पर हैं, ऊपर हैं, तो उन्हें ये पता चल पा रहा है। There seemed an inevitability about what on ground had looked haphazard, unplanned and without style. जब बच्चों हमारे जो पोएट हैं वो इतनी ऊंचाई पे पहुँच गए हैं तो उन्हें ये बहुत साफ दिखाई दे रहा है। इनएविटेबिलिटी यानी निश्चित, ठीक है, तो सर्टेनली उनको ये चीज समझ में आ गई है कि नीचे से जो चीजें हमको इतनी हैफेजर्ड यानी कि अव्यवस्थित दिखती है, अनप्लान्ड दिखती है, जिसकी कोई प्लान नहीं है, जिसकी कोई व्यवस्था नहीं है, अस्त व्यस्त दिखती है, वो उतनी ऊंचाई पे जाके वो सारी चीजें हमको क्या हो जाती है, क्लियर हो जाती है। When the jet sprang into the sky, यानी कि जब उस प्लेन ने एकदम से छलांग मारी आसमान के ऊपर, तो जो भी चीजें थी जो हमको नीचे से ऐसी लगती थी अव्यवस्थित है, बिल्कुल प्लानिंग नहीं की गई है, वो सारी चीजें आसमान में जाके बच्चों एकदम जो हमारे पोएट है उनको साफ-साफ समझ में आ रही है। हार्डवर्ड देखेंगे, जेट यानी आधुनिक विमान, स्प्रैंग यानी तेजी से छलांग, डेवलप्ड यानी विकसित, स्केल्ड यानी चढ़ा, इनएविटेबिलिटी यानी अपरिहार्य, हैफिजर्ड यानी अव्यवस्थित, अनप्लान्ड यानी अनियोजित। आगे देखिए, when the jet reached 10,000 feet, अब क्या हो रहा है, पहले six inches to the mile था, अब वो कहाँ पहुँच गए हैं, 10,000 फीट पर पहुँच गए। अब जैसे जैसे पोम आगे बढ़ेगी, जो हाइट है उसकी प्लेन की वो भी ऊपर जाती रहेगी। तो अभी पहले उन्होंने एक हाइट से हमको बताया था कि उन्हें सब कैसा दिखाई दे रहा है, अब वो हाइट उनकी बढ़ गई है और अब वो हमें दूसरी हाइट से बता रहे हैं कि आखिर चीजें कैसी दिखाई दे रही है। तो आगे देखिए, when the jet reached 10,000 feet, it was clear why the country had cities where the rivers ran and why the valleys were populated. The logic of geography that land and water attracted man was clearly delineated. अब हमारे जो पोर्ट हैं वो क्या कह रहे हैं कि जब जो जेट है, वो जो विमान है, वो पहुँच गया दस हजार फीट की ऊंचाई पर, इट वाज क्लियर, तो एकदम साफ हो गया why the country had cities where the rivers ran, कि उन्हीं जगहों पर सिटी शहर क्यों होते हैं जहाँ पे नदियाँ बहती है, कि जहाँ पर भी नदियाँ बहती है, जहाँ पर भी पानी होता है, वहीं पर आखिर जो सिटीज हैं, जो शहर है, वो क्यों बसते हैं। And why the valleys were populated, और जो घाटियाँ होती हैं वो बच्चों इतनी पॉपुलेटेड क्यों होती है, यानी कि घाटियों के आसपास और जहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा होता है आखिर वहीं पर लोग आके क्यों बसना पसंद करते हैं। The logic of geography that land and water attracted man, तो उनको ये जो लॉजिक है ज्योग्राफी का, यानी कि भूगोल का एक जो किस्सा है, उनको बिल्कुल समझ में आ गया कि जो लैंड है बच्चों, यानी कि जो ज़मीन है और पानी है, वो किसको अट्रैक्ट करता है, किसको आकर्षित करता है, मनुष्य को अपनी तरफ आकर्षित करता है। अब हमें कहीं पे भी रहने के लिए हमारी सबसे पहली नीड क्या होती है बच्चों, हमारी सबसे पहली नीड होती है वाटर। हम कहीं भी जाते हैं, मतलब हम घर से भी अगर निकलते हैं तो हम खाने का सामान बाद में रखते हैं, सबसे पहले क्या सोचते हैं कि एक पानी की बॉटल ले लेते हैं, है ना। जब भी हम कभी पिकनिक पे आप लोग जाते होंगे या स्कूल पे आप लोग जाते हो तो आप अपनी वाटर बॉटल हमेशा अपने साथ रखते हो। तो इससे जो पोएट है उनको ये समझ में आ गया कि आखिर जो ज़मीन है और पानी है वो मैन को, वो व्यक्ति को क्या करता है, अपनी ओर आकर्षित करता है, और जहाँ पे अच्छी ज़मीन और पानी होगा वहीं पे मनुष्य रहना पसंद करेगा। वॉज क्लियरली डिलीनिएटेड, ये अच्छे से उनको समझ में आ गया था। When the jet reach ten thousand feet, जब वो जो जेट है वो कहाँ पहुंचा, दस हजार फीट पर पहुंचा। हार्ड वर्ड्स, रीच्ड यानी पहुंचा, रिवर्स यानी नदियां, वैलीज यानी घाटियां, पॉपुलेटेड यानी आबादी, डिलीनिएटेड यानी दिखाया। When the jet rose six miles high, अब जो जेट है वो सिक्स माइल्स हाई पहुंच गया है। It was clear the earth was round and that it had more sea than land. But it was difficult to understand that the man on the earth found causes to hate each other, to build walls across cities and to kill. From that height it was not clear why. अब ये हमारा लास्ट स्टेंजा है और इसके अंदर पोर्ट क्या कह रहे हैं, when the jet rose six miles high, कि जब जो जेट था वो विमान था सिक्स माइल्स पर पहुंच गया और ऊंचाई पर पहुंच गया, it was clear that the earth was round. तो ये एकदम साफ हो गया कि जो हमारी पृथ्वी है वो कैसी है, गोल है, गोल आकार की है। And that it had more sea than land, और ये भी समझ में आ गया कि हमारी जो धरती है बच्चों, जो हमारी अर्थ है, उस पे लैंड के मुकाबले पानी ज्यादा है। यानी कि हमने ग्लोब भी कभी देखा है तो आप लोगों ने देखा ही होगा, मैं यहीं पे दिखा देती हूँ कि देखिए जमीन तो कम है और पानी बहुत ज्यादा है। तो ये भी उनको ऊपर जाकर समझ में आ गया कि जो पृथ्वी है उस पे लैंड से ज्यादा वाटर है। लेकिन एक चीज है जो उनको अभी भी समझ में नहीं आ रही, वो क्या है देखिए, but it was difficult to understand, लेकिन ये समझना अभी भी मुश्किल है, that the man on the earth found causes to hate each other, कि जो मैन है, जो व्यक्ति है इस धरती पर, वो कैसे कारण ढूंढ लेते हैं एक दूसरे को हेट करने का या एक दूसरे से नफरत करने का। To build walls across cities, और क्यों वो सिटीज के यानी शहरों के अ, तरफ क्या कर लेते हैं वॉल्स, यानी कि उनके आर पार दीवारें क्यों बना देते हैं। एंड टू किल, और एक दूसरे को आखिर वो मारते क्यों हैं। फ्रॉम दैट हाइट, इतनी ऊंचाई से भी it was not clear why, ये अभी भी साफ नहीं था कि आखिर लोग ऐसा क्यों करते हैं, मनुष्य ऐसा क्यों करते हैं कि क्यों वो एक दूसरे से नफरत करते हैं, क्यों जब पूरी धरती गोल है, एक जैसी है, तो वो क्यों वॉल्स बनाते हैं, दीवारें क्यों खींचते हैं एक दूसरे के बीच में, क्यों वो एक दूसरे को मारने के पीछे पड़े रहते हैं। मतलब जो हमारे पोएट हैं बच्चों, वो क्या कहना चाह रहे हैं कि वो इतनी हाइट पे पहुँच गए, उन्हें सब क्लियर हो गया कि ठीक है पानी ज़्यादा है धरती पे, लैंड कम है, जहाँ पे नदियाँ बहती है वहीं पे लोग रहना चाहते हैं, जहाँ पे घाटियाँ हैं वहाँ पे लोग रहना चाहते हैं, ये सारी चीज़ें उनको क्लियर हो गई। लेकिन एक बात उनको अभी भी समझ में नहीं आ रही है कि आखिर क्यों लोग पीछे पड़े रहते हैं एक दूसरे के, क्यों उनसे नफरत करते हैं, क्यों बहुत प्यार से नहीं रहते हैं, क्यों एक दूसरे को मारने की कोशिश करते हैं, ये उन्हें अभी भी बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। हार्ड वर्ड्स देखिए, कॉजेज यानी कारण, अक्रॉस यानी आर पार, हाइट यानी ऊंचाई। तो बच्चों यहाँ पे हमारा पार्ट 1 इस पोम का खत्म हो गया। हम मिलेंगे पार्ट 2 में, जहाँ पे हम करेंगे क्वेश्चन आंसर्स। तब तक थैंक यू।